जैसे कि अब हम लोग class_10 के इतिहास का चैप्टर नंबर 3 पढ़ रहे हैं और पिछले वीडियो में हम लोगों ने नमक यात्रा यानी कि दांडी यात्रा के बारे में पढ़ा था और आज के इस वीडियो में हम लोग सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे। सविनय अवज्ञा आंदोलन को हम लोग नागरिक अवज्ञा आंदोलन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? नागरिक अवज्ञा, अवज्ञा आंदोलन। ठीक है, अब ये सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या है, इस चीज़ को हम लोग इस वीडियो में समझेंगे। अब देखिए, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि महात्मा गांधी जी ने दांडी यात्रा किस प्रकार से किया था। एक्चुअल में कहा जाए तो जो दांडी यात्रा किया था ना महात्मा गांधी जी ने, तो वही सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत है। बात समझ रहे हैं? तो चलिए एक एक करके हर पॉइंट का हम लोग देखते हैं। पहला पॉइंट, गांधी जी ने दांडी यात्रा द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन का सूत्रपात किया। मतलब दांडी यात्रा से ही महात्मा गांधी जी ने क्या किया, सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुरुआत किया। ठीक है, आगे देखिए, यहाँ पर बताया गया है सविनय अवज्ञा का मतलब क्या होता है। देखिए, एक होता है आज्ञा, एक होता है आज्ञा। आज्ञा मतलब क्या होता है, जैसे मैं आपको आज्ञा दे रहा हूं कि आप वहां पर जाइए, इसका मतलब क्या कर रहा हूं कि मैं आपको आज्ञा दिया कि आप वहां पर जाइए, तो आप हमारे आज्ञा का पालन करेंगे या नहीं करेंगे ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आप हमारे आज्ञा का पालन कर रहे हैं मतलब आप हमारे आज्ञा का पालन किए। अगर आप हमारे आज्ञा का पालन नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब क्या कर रहे हैं, आप अवज्ञा कर रहे हैं। आप क्या कर रहे हैं, अवज्ञा कर रहे हैं। देखिए, आज्ञा का पालन करेंगे तो ठीक है, अगर आप आज्ञा के नहीं पालन करेंगे तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, अवज्ञा बोलेंगे। तो सविनय अवज्ञा मतलब भी वही हो रहा है। सविनय मतलब क्या होता है, सविनय मतलब क्या होगा, नागरिक, यानी नागरिक अवज्ञा मतलब क्या होगा, जो नागरिक जो होंगे ना वे क्या करेंगे, सरकार के कुछ नियम कानून को नहीं मानेंगे। तो यहाँ पर नमक यात्रा में हमने क्या पढ़ा था कि सरकार ने ही तो नमक के ऊपर टैक्स लगाया था, लेकिन जो नागरिक है, भारत के जो नागरिक है, उन लोग क्या कर रहे हैं, सरकार के इस कानून को नहीं मान रहे हैं। इसीलिए तो कहा जा रहा है कि जो दांडी यात्रा है वही आपका क्या है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत है। देखिए यहाँ पर क्या है, सविनय अवज्ञा का मतलब किसी भी नागरिक द्वारा अपनी सरकार के कुछ कानूनों आदेशों का पालन न करने की प्रतिज्ञा है। सविनय अवज्ञा आंदोलन को नागरिक अवज्ञा आंदोलन भी कहते हैं, जो मैंने आपको बता दिया। अगला पॉइंट देखिए, दांडी यात्रा से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई। जो मैंने आपको बताया अभी, दांडी यात्रा से ही क्या हुआ था, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। यानी अंग्रेज क्या कर रहे थे, अंग्रेज सरकार जो थे, अंग्रेज सरकार ने क्या किया, नमक के ऊपर भी टैक्स लगा दिया। ठीक है, मैं आपको बता, पहले पढ़ देता हूँ फिर समझा देता हूँ। ऐसे मैंने आपको ये सारा चीज़ पिछले वीडियो में बताया था जब मैं आपको दांडी यात्रा बताया था।
अंग्रेज सरकार ने नमक के ऊपर भी टैक्स लगा दिया था। इस टैक्स को रोकने के लिए महात्मा गांधी ने 22 मार्च 1930 ईस्वी को दांडी यात्रा की शुरुआत की। यानी जो अंग्रेज है, अंग्रेज सरकार ने क्या किया, नमक के ऊपर भी टैक्स लगा दिया। तब महात्मा गांधी जी ने क्या किया, महात्मा गांधी जी ने 12 मार्च 1930 ईस्वी को दांडी यात्रा की शुरुआत की। ठीक है, दांडी यात्रा को दांडी मार्च या दांडी सत्याग्रह भी कहा जाता है। ठीक है, इस यात्रा का उद्देश्य नमक कानून का उल्लंघन करना था। और यही तो हमारा सविनय अवज्ञा हो गया, यही तो हमारा सविनय अवज्ञा हो गया। सविनय अवज्ञा मतलब क्या हुआ कि मतलब हम लोग ऐसा प्रतिज्ञा कर रहे हैं कि सरकार के कुछ नियम कानून को अगर हम लोग नहीं मानते हैं उसी को सविनय अवज्ञा बोलेंगे। एक्चुअल में ये जो यात्रा था दांडी यात्रा, इसका मेन उद्देश्य क्या था कि नमक कानून का उल्लंघन करना। एक्चुअल में देखिए यहाँ पर बात क्या है कि स्वतंत्रता के लिए देश को एकजुट करने के लिए गांधी जी ने नमक को एक शक्तिशाली प्रतीक के रूप में देखा, क्योंकि नमक हमारे भोजन का अनिवार्य हिस्सा है। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि भोजन का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है नमक। अगर नमक नहीं रहेगा तो कोई भी आप सब्जी बना लीजिए, मीट बना लीजिए, जो भी बनाइएगा, कोई भी सब्जी बना लीजिए, उसका टेस्ट आपको नहीं मिलने वाला है। ठीक है, आगे देखिए, इस यात्रा में गांधी जी अपने कुछ गिने चुने साथियों के साथ अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से समुद्र तटीय गांव दांडी तक पैदल चलकर गए। देखिए ये सब चीज मैं आपको दांडी यात्रा जब बताया था तब वहां पर एकदम अच्छे तरीके से बता दिया था। बात समझ रहे हैं क्या हो रहा है। महात्मा गांधी जी अपने कुछ गिने चुने साथियों के साथ अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से समुद्र तटीय गांव दांडी तक तक पैदल चलकर गए। बात समझ रहे हैं, यानी साबरमती आश्रम से दांडी तक जा रहा है, इसीलिए इस यात्रा का नाम दांडी यात्रा दिया गया था। अगला पॉइंट, साबरमती आश्रम से दांडी की दूरी 240 किलोमीटर थी, जिसे गांधी जी ने पैदल 24 दिनों में पूरा किया। बात समझ रहे हैं, साबरमती आश्रम से दांडी की जो दूरी थी, ये दूरी थी 240 किलोमीटर, जिसे गांधी जी ने पैदल 24 दिनों में पूरा किया था। फिर आगे देखिए, हर पड़ाव में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ नारेबाजी होती रही, जिससे राष्ट्रीय भावनाएं और उत्तेजित होती गई। इस यात्रा में धीरे धीरे भीड़ भी बढ़ती गई। मतलब जैसे जैसे महात्मा गांधी और उनके जो गिने चुने साथी थे आगे बढ़ते गए, धीरे धीरे भीड़ भी क्या होते गया, बढ़ते गया। और हर पड़ाव पे क्या करने लगे उन लोग, ब्रिटिश सरकार के खिलाफ नारेबाजी करने लगे। ठीक है, आगे देखिए, जैसे ही 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को समुद्र के पानी से नमक बनाया गया, उसी दिन सविनय अवज्ञा आंदोलन का डंका बज गया था। बात समझ रहे हैं? अगर एक्चुअल में कहा जाए यानी कि अर्थात तो 6 अप्रैल 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? 6 अप्रैल 1930 को। ठीक है, यहाँ पर सारा चीज मैंने आपको बताया। और 6 अप्रैल 1930 को क्या किया था महात्मा गांधी, उनके गिने चुने साथी और जो भी भारत के लोग थे, क्या किए थे उन लोग 1930 ईस्वी को समुद्र के पानी से क्या किया था? नमक बनाया था। फिर आगे देखिए क्या होता है। 5 मार्च 1931 में महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच एक राजनीतिक समझौता हुआ, जिसके तहत सविनय अवज्ञा आंदोलन को समाप्त कर दिया गया। बात समझ रहे हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन किस तरह से हुआ मैंने आपको सारा चीज बताया। लेकिन 5 मार्च 1931 को क्या होता है, महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच एक राजनीतिक समझौता होता है और इस राजनीतिक समझौता में क्या करता है महात्मा गांधी जी क्या करते हैं, जिसके तहत सविनय अवज्ञा आंदोलन को समाप्त कर दिया जाता है। यानी महात्मा गांधी सविनय अवज्ञा आंदोलन को समाप्त कर देते हैं। फिर क्या होता है, इस समझौता के अनुसार इस समझौता के अनुसार सरकार ने सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित सभी बंदी को रिहा कर दिया। यानी जो जो ऐसे व्यक्ति थे जो सविनय अवज्ञा आंदोलन कर रहे थे, बहुत सारे व्यक्ति को बंदी बना लिया गया था, यानी गिरफ्तार कर लिया गया था। जब महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच समझौता हुआ तो वैसे बंदी जो सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित थे उनको रिहा कर दिया गया। ठीक है, तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। अगर आपको आंसर पसंद आया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल Dias classes को सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।